हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कई बार होता है कि जब हम किसी सितारों का इंटरव्यू सुनते हैं तो उसमें हमें काफ़ी कुछ जो है उनके बारे में पता चलता है कि वो क्या सोच रहे हैं, या फिर उनके हाथ में कोई प्रोजेक्ट है या नहीं, या फिर जो है जिस प्रोजेक्ट पर उन्होंने काम किया तो उनका सफ़र कैसा रहा। खासकर जब भी इंटरव्यू होता है तो सबसे पहले क्रेज़ होता है कि उनका नया प्रोजेक्ट क्या है और यदि वो रनिंग प्रोजेक्ट में है तो उसमें वो कैसा फील कर रहे हैं। तो चलिए मैं आपको जो है कुछ खास सितारों की न्यूज़ देने वाली हूँ, जिन्होंने एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पे अपने पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों चीज़ों के बारे में बातें की हैं। वो टीवी सितारे काफ़ी पॉपुलर हैं, जैसे Dheeraj Dhoopar, Harshad Chopda, Shakti Arora और नेहा, जिन्हें आप जो है may I coming madam जैसे शो में भी देख चुके हैं। जब ये चारों सितारे एक साथ टकराए और आपस में बातें की तो तब समझ में आया कि इतना आसान नहीं है इस इंडस्ट्री में काम करना और इतना आसान नहीं होता टीआरपी निकालना। सभी ने किसी किसी की तारीफ़ की, किस शो की, किस प्रोडक्शन की, या फिर बॉलीवुड के सफ़र की, या फिर टीवी के सफ़र की। और जो है ये चारों स्टार काफ़ी सीनियर लिस्ट में गिने जाते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से ये टीवी इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं और काफ़ी पॉपुलर शो या पॉपुलर प्रोडक्शन के साथ काम कर चुके हैं। तो चलिए टाइम्स ऑफ इंडिया में इन्होंने एक इंटरव्यू दिया जहां पे छोटी-छोटी क्लिप सामने आई। सबसे पहले मैं बात करूंगी आपके नेहा की, जो कि आपको मे आई कमिंग मैडम में नज़र आ रही हैं या नज़र आई थी। उन्होंने कहा कि बड़े-बड़े प्रोजेक्ट मिलना आज की डेट में बहुत मुश्किल है और अगर मुझे कोई बड़े प्लेटफॉर्म पे छोटा सा भी रोल मिलता है तो मैं बेझिझक करने के लिए तैयार हूँ। ऐसे में लगता है कि जब हम किसी और एक्टर्स को देखते हैं तो ऐसा हम भी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ तक का उनका सफ़र कैसा रहा होगा ये जब हम वहाँ तक पहुँचते हैं तब पता चलता है। ऐसे में उसी बीच में जो है Dheeraj Dhoopar ने कहा कि छोटे पर्दे पर जो पॉपुलरिटी, जो प्यार मिलता है, या फिर हम जब बड़े पर्दे पर जाते हैं तो हमें उस तरह नहीं देखा जाता जैसे छोटे पर्दे वालों को देखा जाता है। एक कहीं ना कहीं एक दूरी है बॉलीवुड और जो है छोटे पर्दे के बीच में, जहाँ पे टीवी सितारों को बहुत कम जो है बॉलीवुड के लिए रास्ते खोले जाते हैं।
अगर आप टीवी इंडस्ट्री में काफ़ी पॉपुलर हैं, काफ़ी पॉपुलर शो कर चुके हैं, उसके बावजूद भी अगर बॉलीवुड के रास्ते आपके लिए नहीं खुल रहे हैं तो यकीनत है वहाँ कहीं ना कहीं टीवी स्टारों के लिए बाउंडेशन है। ये सुनकर harshad chopda बोले कि अभी मैंने इस चीज़ में आजमाया नहीं है तो मैं इस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं कह सकता हूँ, लेकिन मैं आज की डेट में जब टीआरपी देखता हूँ तो टीआरपी का प्रेशर ज़्यादा रहता है। harshad chopda ने कहा जब मैं किसी शो में काम करता हूँ तो मेरे ऊपर एक प्रेशर रहता है कि आपको टीआरपी निकालनी ही है, तो ऐसे में अब तक जितने भी मैंने शो किए हैं टीआरपी निकल कर ही आई है। ये फैंस का सपोर्ट है या जो, लेकिन मैं सबसे ज़्यादा तारीफ़ करूँगा निर्माता की, डायरेक्टर की, जिन्होंने वो कहानी लिखी है, उस लेखक की जिन्होंने वो कहानी लिखी है, उन्हीं की वजह से टीआरपी निकल कर आई है। उन्होंने कहा कि अगर मैं टीवी इंडस्ट्री में किसी स्टार की बात करूं तो राधा मोहन की कास्ट मुझे बहुत प्यारी लगती है और काफ़ी बेस्ट है, लेकिन उनकी जो स्टोरी है वो अच्छी नहीं है, इसीलिए जो है उन पॉपुलर सितारों का भी कोई वैल्यू नहीं है जब स्टोरी ही बेस्ट नहीं है। जहाँ पे उन्होंने शबीर यानी कि राधा मोहन शो के स्टारों की तारीफ़ की तो उनका कहना सही है कि जो स्टोरी है वो उन्हें इतनी अच्छी नहीं लगी, यानी कि वहाँ लेखक की कमी है। अगर बात करें तो उन्होंने प्रोड्यूसर ममता यश पाथनी की तारीफ़ की है, जिनके आप इश्क में घायल या फिर इश्क में मरजावा या चन्ना मेरेया या फिर जो है शहीर शेख भी सोनी पे उनके प्रोजेक्ट पर काम कर चुके हैं। तो ऐसे में जो है उन्होंने ममता की तारीफ़ की है कि मुझे जो है अगर प्रोडक्शन की बात करें, प्रोड्यूसर की, तो ऐसे में जो है उन्होंने ये भी कहा कि जब मेरे पे टीआरपी का प्रेशर रहता है ना तो उससे पहले मैं जो है स्टोरी को देखता हूँ कि स्टोरी अगर दमदार होगी तो टीआरपी निकल कर आ जाएगी। और ऐसे में भी मैंने जो है बॉलीवुड या जो है ओटीटी की तरफ हाथ आजमाया नहीं है, तो पता नहीं वहाँ पे टीवी सितारों की क्या वैल्यू है। उसी बीच में जो है Shakti Arora बोले, जब आपस में सभी बातें कर रहे थे कि हमें लगता है कि बस ये लास्ट जनरेशन है जो टीवी देख रही है, यानी कि वो हमारी ही जनरेशन होगी जो कि टीवी पे देख रही है और टीआरपी निकल कर आ रही है। आने वाले टाइम में मुझे नहीं लगता कि जो है टीवी पे कोई सीरियल देखेगा, क्योंकि बस हम सोच रहे हैं ये लास्ट ही जनरेशन है जो टीवी पे टीआरपी निकाल रहे हैं। तो उनकी सभी बातें कहीं ना कहीं एक दूसरे से मैच कर रही थी और काफ़ी ज़्यादा जो है फील भी हो रहा था कि वाकई ही वो इस इंडस्ट्री में अगर काफ़ी लंबे टाइम से है तो उन्हें काफ़ी चीज़ों का एक्सपीरियंस है। तो ऐसे में आपको किसकी बात में ज़्यादा दम लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।